आप देख रहे हैं नाजरीन इस साल अगस्त में आठ अगस्त को कोईटा में सिवल हॉस्पिटल के अंदर जिस तरीके से एक खुदकुश हमला किया गया जिसमें 50 वकला समेत 71 अफराद जो है वो अपनी जान से गए उस हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट के जजज की सरबराही में एक रुकनी कमिशन काम कर रहा था उसने 110 सफ़ाद पर मुश्तमिल एक जामे रिपोर्ट जो है वो तर्तीब दी इस कमिशन की रिपोर्ट हमारे सामने आई कोईट असान है के हवाले से 56 दिन लगा कर ये कम्प्रिहनसिव रिपोर्ट जो है वो अवाम के सामने रखी गई और इसमें जो नुकात सामने आए हैं फाजल जजज की जानब से उसमें विफाकी विजारत दाखला के हवाले से एक चार्ड शीट किया गया है अगर बा की नहीं बल्के वजीर की खिदमत कर रहे हैं और साथी साथ उसमें ये भी बात की गई है कि विजारत दाखला को ना तो पैयादत मोईसर है और नहीं इसकी सेम्ध जो है वो मत्यिन है इन्हें पता ही नहीं है कि किस जानेब जाना है इस पर रियाक्शन भी आया इंटीरर मिनिस्टर का चौदर निसार सामने एक बाकाइदा प्रेस कॉन्फरेंस की और उस पर लंबी चौडी तनकीद भी की और ये भी कहा कि ये तरफा रिपोर्ट है उनका मौकफ जो है वो इसम कर्मिशन के रिपोर्ट में पांच सवालात उठाए गए थे उसका भी उन्होंने इस प्रेस कॉन्फरेंस के अंदर जवाब देने की कोशिश की लेकिन इस हवाले से जो ऑपोजिशन है क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करें तो उनका तो पहले ही मुतालबा इंटिरियर मिनिस्टर से कि वो रिजाइंग करें क्योंकि नाशनल एक्शन प्लान के हवाले से और दर्शदगर्दी की जंग में जो करदार इंटिरियर मिनिस्टर का होना चाहिए पीपल्स पार्टी पहले ही कह चुकी है कि वो हमें नजर नहीं आ रहा लेकिन अब उनके आवाज में आवाज पाकिस्तान तहरीक इनसाफ भी मिला रही है और आज भी खुर्शीर शाह साहब की और शामिमुद कुरेशी साहब की मीटिंग हुई है और उसमें ये फैसला किया गया है कि इसम्मली के अंदर पारलिमान के अंदर चौरी निसार साहब को इन्टीरियर मेन या महाजराई के लिए आ रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चार मुतालबात हैं हकूमत से के वो पूरे किये जाएं नहीं तो 27 दिसंबर को ऐलान करेंगे अगले स्ट्राटिजी का अगले लाहयामल का क्या वो चार मुतालबात हकूमत से मनवाने में जरदारी साब अपना करदार अदा कर सकते हैं इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे सेनिटर नहाल हाश्मी साब हमें जोइंग करेंगे पाकिस्ता मुस्मिंग नवास से बहुत शुक्रिया आपकी तर्श्रीफ आवरी का सेनिटर शिबली फरास सब हमारे सब मौजूद हैं पाकिस्त बनते हैं अगर किसी सानेह पे किसी इंसिडेंट पे अवल तो रिपोर्ट सुनकी आती नहीं है पबलिक नहीं होती हैं आज भी एप्टाबाद सानेह की कमिशन के रिपोर्ट की बहस चल रही थी कि जी वो पबलिक की जानी चाहिए अब एक चीज जो पबलिक हो गई जिस प में सिर्फ वजीर दाखला का जिकर नहीं है और भी बेश्मार अदारे हैं उनका जिकर है सुबाई हुकमत का जिकर है जी मगर तमाम तोपों का रुख खास करके बिलखुस अपोजिशन का और मीडिया का उन्होंने जैसे सेंटर पॉइंट करके फोकस किया चौदरी निसार हैं एफ्सी से लेकर और भी बहुत सारे घारे उस पे किसी कि की कोई बात कीगी है एक कोई बात की और भी इंटर प्रॉविशल जो हर्मनी उस पे कोई बात ने की गई और अगर आप उठा के देख लें तो पचानवे से निनानवे फिसद जो गुफ तक हुई है वहो चोते के दोस्ता कि ना तो पीटिया लेकर आई या ये रिपोर्ट ना ही पीपल्स पार्टी ना ही कोई और पुलिटिकल पार्टी ना ही मीडिया ये तो जस्टिस साब लेकर आए ना इसमें कहीं वो चीज़ का जिकर नहीं है कि इर वस डुमेन अफ चौदरी निसार जहां पर उन् अर्डर बुल्यादी चीज़ और उसमें इतना कैटेगोरिकली अलफाज का इस्तमाल किया गया कि वजीर दाखला और हुकुमत बलोचिस्तान ने गलत बियानी की है देखिए गलत बियानी जो इन्फॉमिशन दिया जाएगा वजीर दाखला को फ्रॉम दे इंटेर के बारे में देखें कि उनके खिलाफ कोई स्केमनी नीट एंड क्लीन आदमी अला से डरने वाला आदमी सच्चा आदमी एक्षञा आदमी इपनी ड्यूटी करता है और कहीं दोर अमली काम में लगा हुआ नहीं होता है ऑनिस आदमी है تو हमें माजी में भी हमने बहुत सारे वजीरे दाखला देखें, I don't want to discuss them, ठीक है, वजीरे दाखला सिर्फ गिम्यदार नहीं होता है, पर आप इस तरह से कह रहे हैं, कि इतने सचे, खरे, ओनेस्ट आदमी के पीछे हैं, फिर क्यों पढ़े हैं, शिबली फरास सब आप लोग, वो तो कह रहे हैं, इमानदारी से का इस तरह का जो देशेदगर्दी चल रही है, उसमें मिनिस्टरी ओफ इन्टिरियर एक बहुत ही उसका कलीदी किरदार है, मतलब है, अगर हम ये कहें कि अगर फाइनेस्टरी के से भी ज्यादा अगर कोई मिनिस्टरी है, जो के हमारे उसके जो मुलक के हालात हैं, उसके तन किसी भी ना चौदरी निसार साब के कैरेक्टर पर हमने कोई बात किया है, ना उनकी ऑनिस्टी को चैलेंज किया है, ना उनकी किसी और उसको हमारा काम सिर्फ वो ठीक है, ऑनिस्टी और ये बहुत बड़े वर्चूस हैं और ये होने चाहिए, लेकिन हमें ये भी चाहिए क एक competent एक aggressive interior minister हो जो के इस पूरे हालात में इस चीज़ों कंट्रोल करें अब national action plan में एक जो चीज़ थी वो ये थी जाहर है कि कुछ सूबों की समय दारी है और कुछ में interior ministry बशमूल बलुचिस्तान government प्लस जो intelligence agencies है ये उनकी responsibility थी अब इसमें हमेशा देखें जब हम democracy की मजबूती की बात करते हैं जब हम civilian हकूमतों की काम्याबी के लिए बात करते हैं तो उसमें यही होता है कि जब तक आप control नहीं लेंगे आप deliver नहीं करेंगे आप अवाम के लिए वो उनके मफादात का ख्याल नहीं रखेंगे in terms of security तो फिर जब इस सिसम के वाकियात होंगे त इसलिए यह जबूदियत कहलाती है कि अवाम की जवाब दे है तो यानि पीटिया जो है वो चौलर निसार के इस तीफे में पीपल्स पार्टी के शाना बशाना है हम समझते हैं कि देखें people should be held accountable for their acts of omission or commission ठीक है अच्छाब मैं एक ब्रेक लेनू ब्रेक से वापस आएंग विजारत की सेमती तायून नहीं है जो देखेंगर्दी की जंग इस मूर्क में लड़ी जा रही है वो मुभहम लड़ी जा रही है तो how serious that charge is इस पर बात करते हैं एक वकफे के बाद जी वल्कम बैक प्रोग्याम में एक बाद फ़र से खुशामदीद सासी पलोजी साब आप लोगों की जो डिमांड थी पहले ही इस्तीफा का मुतालबा आप लोगों ने कर दिया था जार निसार साब से इस रिपोर्ट के बाद तो ऐसे लगता है कि आपका जो मौकफ था उ पाकिर निसार सब रिजाइंग कर देंगे? या देशतगर्दी के खिलाफ जो भी कारवाईयां हैं पहली तो मैं अभी तक यह बहसे तक लेजिसलेटर या पार्लेमेंटरियन के समझती हूँ कि एटिटरस्ट एक्ट जो है वो उस तरह शायद उसमें भी बहुत सारे ग्रे एरियास हैं अभी तक लेकिन जो प्रैक्टि अभी तन्जीमें हैं या यह जो बैंड आउटफिट एक्जैक्ली उस हवाले से बड़े सीरिस किसम की पॉइंट्स रेस किये गए हैं और यह वही पॉइंट से जो हम बारहा यह उस पर बात करते रहे हैं यही वजाए है कि नेक्शन सेक्यूरिटी के हवाले से हमने कहा कि कमेटी एक जो है इसको रिजलेशन भी लाने वाले हैं हम मोशनल लाए थे बड़ी एक जहर अस पर गुफतगू भी हुई थी मेरे ख्याल में रिजाइन कर देना चाहिए चोतरी निसार को क्योंकि उनसे मामला संभलते नहीं है या तो उनकी अपनी गावर्मेंट के साथ व एक पेज़ पे नहीं है यही वज़ा है कि जो मुक्तलिफ एजनसी से उनके माबें जो जो कौडिनेशन होनी चाहिए वो इस तरह दिखाई नहीं दे और यही वज़ा है कि नैशनल एक्शन प्लान में जो 20 पॉइंट्स थे उसमें से हमने बारहा यह सेनेट में एवान में नैशनल एसेमली में भी हमारे लोगों ने पूछा है उसके जाबात की हमें कभी भी तसली बक्ष नहीं मिले हैं यह बहुत बड़े क्वेस्चन मार्क लग चुके हैं अब इस मिनिस्ट्री के आगे अगर एक बंता नहीं सबाल सकता तो बहतर है वो छोड़ दे घर चला जा मेरी रिपोर्ट हमारे सामने आई है और बड़े सीरियस चार्जेज जो हैं वोई टीय मिनिस्टर के हवाले से उनकी मिनिस्ट्री के हवाले से बलोचिस्तान गवर्मेंट के हवाले से हमारे सामने आए हैं और जिस तरीके से रियाक्शन आया है इस पर चौहर निसार साहब क वो कहते हैं कि हर फोरम पर जाकर बात करेंगे पारलिमान के अंदर भी सुप्रीम कोर्ट में जाकर भी इसको चालेंज करेंगे क्या समझ रहें क्या देख रहें कि हमारे हाँ एक तो कमिशन बनते हैं तो उनके रिपोर्ट जो हैं सालहा साल हमारे सामने ही नहीं आती हैं अब एक मामले एक इंसिडेंट की रिपोर्ट एक जामें अंदाज में सामने आ गई तो इतना क्रिटिसिजम साथिया मैं इसको थोड़ा सा बिल्कुल एक नीट्रिल अब्जरवर की तरह आपको एक गुजारिश करता हूँ गुजारिश यह है कि जो कमिशिन बनाई गई थी वो बिल्कुल दुरुस्त है कि उसमें बहुत सारे पॉइंट्स उठाए गए और उनका जिकर हुआ लेकिन कोई भी ऐसा नुक्ता नहीं था इस पूरी रिपोर्ट में जिसने वो कोई नया हो बात सारी बातें पहले हम करते रहे हैं, पार्टीज भी करती रही हैं, एक्सपर्ट्स भी करते रहे हैं और एक सुप्रीम कोर्ट जजज की तरफ से ये आया है रिपोर्ट लेकिन वो कोई उसमें ऐसी चीज नहीं थी जो नहीं हो लेकिन जो गलती की अनफॉचनेटली इस रिपोर्ट में कमिशन ने वो ये थी कि एक बड़ा बेसिक प्रिंसिपल है कि किसी को सुने बगार आप फैसले नहीं कर सकते या किसी पे कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं कर सकते जो लीगली उसके खिलाफ हो तो ये जो रिपोर्ट थी चुँकि उसमें सुना नहीं गया तो मेरे अंदाजे में ये जो निसार साब का रियक्शन था वो उनका एक जाइस रियक्शन है कि उसको डिफेंस देने का हाग नहीं मिला मेरा मौकफ सामने नहीं आया और इसको यक्तरफा रिपोर्ट करार दे रहे हैं आप समझते हैं कि वो स्टैंस उनका दुरूस्त है और साथ ही साथ वो कहते हैं कि कुछ पर्सनल भी उन्हें ग्रज या कुछ तलखी नजर आई अपने खिलाफ उसके अंदर देखें रिपोर्ट में यकीनन कोई पर्सनल नहीं होना चाहिए रिपोर्ट का मतलब यह होता है जो इंक्वारी रिपोर्ट का कि वो एक इंपर्सनल होके अबजेक्टिव तरीके से बताया जाए तो येस उनका हक है कि वो अपनी डिफेंस करें लेकिन ये कहते हुए साथ एक बात जो बड़ी क्लियर है वो ये है कि जहां तक मिनिस्ट्री आफ इंटीरियर का इस टेरिरिजम की जो हम जंग लड़े हैं देशित गर्दी के खिलाफ उसमें जो रोल है वो हम सब को पता है और उसकी एक और ये रिपोर्ट में एक तरह की वेरिफिकेशन हो गई है त क्योंकि ये हम भी कहते हैं कि ये जो मिनिस्ट्री आफ इंटीरियर है ये पूरी तरह अपना रोल अदा नहीं कर रही हम एक हमने रेज किया था इशू के कोमिंग आपरेशन पूरे पंजाब में होना चाहिए जिस तरह बलोचिस्तान में हो रहा है आर्मी को इजादत होनी चाहिए कि वो जाके हर तन्जीमों को पकड़े वो नहीं हुआ और अभी तक नहीं हुआ इस किसम के बहुत सारे और रिपोर्ट्स में जो इशू है उस पे हम अल्रेडी बात कर चुके हैं लेकिन इस रिपोर्ट की वज़ा से रेजिगनेशन करना मेरा खाल है गल्थ है ये करती हैं उन तमाम चीजों को जो बहुत अर्से से बात हो रही है कि 20 नुकात नाशनल एक्शन प्लाइन किया कि उन पर अमल दरामत आया हुआ नहीं हुआ नेक्ता का बड़े अर्से से हम बात करते आ रहे हैं कि जी वो क्यों फाल होने के बावजूद भी गहर फाल क्यों है क्यों काम नहीं कर रहा है तो ये आखिर जिम्मेदारी आती तो फिर अगैन हमारी विफा की फेडरल गावर्मेंट पे और फिर हमारी सारी नाशनल पॉलिटिकल पार्टी के उपर चाहें वो प्रोविंशल गावर्मेंट में बैठी हैं आप देखें ये जो 20 नुकात है उस डिलिबेटली या कोई भी वजवात हो तीन साल में भी हमने जहाँ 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 एटीन अमेंटमेंट के बाद पुलीसिंग को ठीक करना था कुछ तक ये कहते हैं कि इन्होंने कहा किया है पंजाब आप में बलुटिस्तान में एफसी और पुलीस दोनों के माबेन पावर शेडिंग है सिंध में अगर रिकूटमेंट बहुत अच्छी हो रही थी पिछले जिनों जो आईजी मौजूदा आज के जो आज तक जो आईजी साब थे एडी खावजा साब वो उसको एक ने खुतूद पे तर्टीब दे रहे थे मगर क्या करें कि जो सिंध की रूलिंग को ना चला रहे हो तो इससे जो देह्शतगर्द हैं जो लौ ब्रिज करते हैं उनको बड़ा फायता मिलता है तलकि एडी खाजा साब की तकरूरी को काफी खुशाइन करा दिया गया था बड़ा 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 धथका पहुंचता है मेरे समझ में ही आता है कि हम अपने पर फाकी हुकूमत पर आपने का कि एक पेच पर एक पर आकर पर क्यों नहीं बात करते हैं तरसा बड़ा को बिस नुकार भी बना दिये वजी और वज़ा से ना पसंद है लोगों को को और वजवात है अगर चोर को पकड़ ले तो पुलीस के खलाफ वो नारे लगा लगा ठीक है ठीक है ओके चलें ये पुलिटिकल डिमांड का वर्ड मेरे खाल से सही उन्होंने दरूस किया कि एक पुलिटिकल डिमांड हो सकती है बट स्टेल मेरा सवाल फिर से वही होगा कि ये कमिशन के रिपोर्ट आने के बाद आज जो हम बात कर रहे हैं काफी अरसे से तो ह हो रही है ना जिम्मेदारी फिर से आगई हुकूमतों पर के काम नहीं हो रहा है मिसाल के तोर पर मदार्स रेजिस्ट्रेशन की बात हुई ये विजारत मजभी उमूर जिसका इस रिपोर्ट में भी जिकर किया गया है कि जी वह मजभी हमाहंगी के लिए कुछ नहीं किया लाउट स्पीकर का इस्तमाल हो रहा है वो बैंड आउटफिट से वो उनके लोगों से खुद मिल रहे हैं चौर निसार साथ आपको पता है ग्यारा हजार से ज्यादा लाउट स्पीकर पे केस दर्ज हो चुका है मंजाब में और बहुत सारे लोग टास्क में ले लिए गए मगर यह सारी कोशिश जो है हुब आली में नहीं है यह इसलिए नहीं है के चीज़े बहतर हो यह तो बघज मुआबिया में है यह चौधरी निसार के साथ यहुद आली में नहीं कर रहे है कि जनाप चीज़े एधारे ठीक हों सिर्क इसलिए के इनको एक मौका मिला है नहीं न कई नीचा देखाएं उनके कैबिनेट के मेंबर को नीचा देखाएं और हम के जगों पे ऐसा होता है कि हम अपनी अपनी कारकरदीगी ठीक नहीं करते हो और दूसरे आप कर रहे हैं कि ऑपोजिशन पार्टी जो कुछ कर रही है वह हुबे अली में नहीं कर रही हैं बुगजे मौविया में कर रही हैं शिबली फराज साब से जानते हैं एक वक्षे के बाद जो विल्कम बैक प्रोगैम में एक बाद फिर से खुशामदीद शिबली फराज साब जो नहाल अश्मी साब ने बात की थी कि उपोजेशन जो कुछ कर रही है वह हुबेयली में नहीं कर रही है आप लोग जाहरा पॉलिटिकल पॉइन्ट स्कोरिंग कर रहे हैं एक मौगा मिल गया है आप लोगो को बहस करने के लिए उस पर शोर मचाने के लिए लेकिन जो बात की कि जाहर है देश्टगर्दी के खिलाफ जंग जो है वो ना सिर्फ PTI की है ना PMLN की है पीपल्स पार्टी की सब की है सबने ही कठा इस नासूर को खत्म करना है अभी 16 दिसंबर गुजरी है हमें पता है कि किस तरीके से वो गुजरी थी आप लोगों ने वो दुख मैसूस किया है तो उसके बावजूद भी अगर संजीदगी नहीं आई और जिसका एतराफ एक बार फिर से ये रिपोर्ट कर रह कि was से निए माविया के हुज़े से कर रहे हैं मेरा खाल है ये जयाती अपूजिशनBlue का काम यही हो ठाहि यहां पे हुकोमघ की कोताई कोटाइगां होती यहां यह वह आस्पैक्स जिनको कि नहीं देरी discharge दिलानाँ होता है अब ये बात ये कंट्रोवर्सी इतनी ज्यादा ना बढ़ती ये तब बड़ी जब के इंट्रियर मिरिस्टर साब चौज़ी निसार साब ने एक बहुत ही एग्रेसिफ किसम की प्रेस कांफरेंस की अब उस प्रेस कांफरेंस में देखें जब आपके पास कुई कमिशन की रिपोर्ट आती है ये एक सीरियस डॉक्यूमेंट है आप उसको एनलाईज करते हैं उसको एड्रेस करते हैं उसके जवाबात आप देते हैं और बजाए इसके आपने टीवी पे एक ऐसी प्रेस कांफरस कर दी अगर वो जो बैरिस्टरे साब भी बात कर रहे थे कि उसमें उन्हें नहीं सुना गया हमने एक ऐसी अगरेसिव किसम की हमने वो सची तकरीर सची जिसमें कि जो ची की जरूरत नहीं थी वो किसी और platform पे किसी और तरीके से किया जा सकता बिकॉस इसे तो उनोंने ये वो कर दिया कि अगर तो कहते हैं हो तो इस्तीफा देने को भी तयार थे वजीर आज़न सहाम ने रोप दिया ये तो मेरा खाल है कि ये किसी भी एक sensible या उसमें दिमॉक्रिसी में ये तो होता है कि जो से मिदारी होती है और प्लस ये कि ये कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिलिटी है कैबनेट की जो कि प्राइम जिसस साब पे आइद होती है कि उनको चाहिए कि देखें ये प्रारटाइस जब तक आप नहीं करेंगे ये इस इशू को ये सबसे एहम तरीन इशू है जब आपके अमन नहीं होगा आपकी नहीं इन्वेस्मेंट आईगी जो के हमारे फिगर से जाहर हो रहा है कि फॉर्ण डारेक्ट के इन्वेस्मेंट बिलकुल तकरीबन जीरो हो चुकी है मुलक में लोग नहीं आएंगे आपके क्रिकेट टीम आपके मैच कrzy़नें नहीं आएंगे ये शो करता है कि हमारे मुलक को लोग सेफ नहीं समझते तो हमारी सबसे प्योरिटी सबसे मैं कहता हो कि नमबर वन प्योरिटी शुड बी not the roads not the bridges not the other buildings but हमारी top most parrot unity national action plan को अमली जावा पहना जाए अब नेक्टा है तो उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने कभी कोई सेशन ही नहीं बुलाया इंपॉर्टस नहीं देते हैं ये एक secondary issue है जो के तब आता है कमीटी का कितने इजलास हुआ एक इजलास हुआ बिल्कुल तो ये शोज करता है कि कितने सीरियस नहीं है ठीक है उससे पहले जो साहब अब जर्दारी साहब भी वापस आ रहे हैं और आपके जो चार मतालबात हैं उसमें एक तो जाहर है कि आप भी मुझे उतना ही टाइम दें जितना नियालाश हुआ है जो चीजें पर दी और जो में वाज़े करना जरूर चाहूंगी एडी खाजा साहब अच्छी पुलिस ऑफिसर हैं दूस्टे भी हमारे बहुत सारे अच्छे संद में आफिस होते हैं वफाक में चाहे वो तबादले होते हैं उन्होंने काफी टाइम दिया भी वोख सकता है फिर भी उनको जो है लिया जा सके लेकि सिंद गवर्मेंट की अपने जो एक प्रोगेटिव है आप कहरी रूटीन का तबादल हो रहा है यारी सिंद हो या दूसरे इदारे हो के सिंद और ये सब लोग मा शन से देशगर्दी के होाले से बैस थी आज और उसमें हम सब ने हिस्सा लिया मेरी फकण पार्टी ने नहीं दूसरी पार्टी इसके लोगों ने सिंद्ध हकुमत की दैश्वतगर्दी के खिलाफ जो भी आपरेशन है उसमें कारकर्ड़िए साब या सिंद्ध सेंब्ली में इस हवाले से जो लेजिस्सेशन किये सबको उस सारी चीजों को सराया गया है संद तीन सूबों से इस हवाले से काफी हमें उपर उसकी कारकरदगी लगती है उसको नमाना मेरे खाल में तो निहाल आश्मी साहब अब जो हमें पॉइंट के हवाले से कहते हैं लजाम देते हैं वो खुद से हवाले से कहे रहे हैं दूसरी बात यह कि गए जो टिकर्स में देख रही थी वह शायद इसमें हमारे से भी ज्यादा कमीशन की रपोर्ट आई है हम ऽृद्स चौह से कहरे हैं मैंने का ओ लोगों के अब ने कार्शन की हमारे से बहुत सारी चीज है आपने अब बात की न कि इस हवाले से गवर्मन्न को पैश्राफ करनी चाहिए और 27 जिसमर की बात कि कही गई चल रही है वो बिलकुल दुरस्त है हमने उनको टाइम दिया है गवर्मन्न ने अब देखते हैं रही बात आस्फ अलिजदाई साफ फार्मर प्रेजिडेंट साफ के हमारे से मेरे खाल मे वो जब भी चाहें आएं उनकी तबस्थ सही नहीं थी लेकिर बात यह है कि जरूर मैचूर एक सासदानों में से एक हैं और उनकी जो संजीदगी फैमिलगी सबसे आया है चुपी नहीं है वो जरूर चाहेंगे पाकिस्टान पार्टी का हाले से चैमिलावल भुटो जरदा बात करूंगी कि वो कौन सा एजेंडा लेकर आ रहे हैं और जो इनके मतालबात हैं पीपल्स पार्टी के उसको किस हद तक मजीद स्ट्रेंथन कर सकते हैं वो मुफाहमत के लिए आ रहे हैं या महाजराई के लिए आ रहे हैं लेकिन जो अभी बात हो रही थी नाशनल सेक्य के हवाले से और जो प्लान हमारी सियासी जमातों ने मिलकर वजा किया था अली जफर साब उस पे जब काम नहीं होता और सिर्फ इस नाशनल एक्शन प्लान की ही बात नहीं है कोई और भी पॉलिसी अगर बनती है तो हमें वह उस वक्त तक या क्यों नहीं आती कि जब तक ख जाहरा नजर नहीं आता है हुकमरानों की तरफ से बहुत पर अनफॉचनेट है आपको पता है जब यह हुआ था कोईटा का वाक्या मैं प्रेजिडन्ट था सुप्रीम कोड बार सोसीशन का तो हम लोग गए थे कोईटा और इन फैक्ट बरोचिस्तान गवर्मेंट ने हमार हर पार्टी की नमाइंदगी लेके हमारे पास आए डिसकुशन हुई कि अब यह चाहते कि आए तो उसके बाद नैशनल सेमडी के लोग भी आए सिर्फ जो नहीं आए मुझे याद है हमने बड़ी बार रिक्वेस्ट भी की वो मिनिस्ट्री आफ इंटियर यहां हकूमत के लोगों मेंसे कोई नहीं आया उसके तना बड़ा एक इशू बना हुआ था और हमने एक ही डिमांड रेज की थी हमने का था देखें हमारे साथ तो जो हुआ है हुआ है अब आप यह जो नैशनल एक्शन प्लैन है जब भी कोई वाकिया होता है हम इसको भूल जाते हैं हम इसको आगे नहीं चलते हैं हम बहुत सारी गुफटगू करते हैं तक्रीरे कर करते हैं दुख का इज़ार करते हैं लेकिन उसके बाद हम भूल जाते हैं तो प्लीज यह इस बार आप यह जो सिवल सुसाइटी की क्रीम इंटिलेक्शल क्रीम पर अटैक हुआ है इस बार आप हमारे साथ बैट के कोई प्लैन डिस्क्लोज करें कि क्या है लेकिन सब हमारे साथ शिरीक हुए और उन्हें काफी हमारे साथ पारलेज की डिसक्शन की सुप्रीम कोर्ट के बार में आके और हमारे सारे लीडरां से मिलके तो यह बिलकुल आप दरुस फर्मारी हैं कि यह जो इसको इंग्रेजी में लफ़ कहते हैं एपैथी बिलकुली बेहिस हो जाना आपको कोई ख्याल ना होना कि ये किस तरफ आगे जाना है तो यहां तक मैं बिल्कुल पुलिटिकल डिमांड जो कर रहे हैं हमारे यंग लीडर हैं बिलावल साब हमारे पी टी आई के लीडरां जो हैं वो सारे वो बिल्कुल सही डिमांड कर रहे हैं politically के yes interior ministry अगर आप अपना काम नहीं किरदार अदा कर सकते तो चले जाएं और मेरा खाल है इसमें सबसे बड़ा important role हमारी armed forces का है उनकी बहुत सारी demands है जो मुझे पता है के ministries हमारी नहीं मान रही है जो literally security of Pakistan के साथ related है हमें पता है मुझे पता है कि अफगानिस्तान के साथ क्या क्या हो रहा है और क्या क्या वहाँ development हो रही है जो ज़रूरत है हमें रोकने की हमें पता है कि वो जो displaced persons हैं उनको किस तरह rehabilitate करना चाहिए हकूमत का काम है वो भी नहीं हो रहा तो यह सारे issues हैं जो कुछ issues raise हुए इस report में और कुछ नहीं हुए जो आप बात करें कि अगर enforces की बात करें तो वाज का जो जर्बे अस पॉपरिंग उस हवाले से भी ISPR की एक press release आई थी और यह कहा था कि अगर सिविले निदारों ने अपना काम नहीं किया तो डर यह है कि जर्बे असके जो भी समराथ अभी तक पहुँचे हैं जो काम्याबियां भी तक हासिल हुई है वो उन्हें नुकसान पहुँच सकता है यह भी प्रेस रिलीज में मेंशन किया गया था मजीद बात करते हैं इस हवाले से एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक प्रोगैम में एक बाद फिर से खुशामदीर नहाल आशमी साभ आप से जाना चाहेंगे जर्दारी साभ तो वापस आ रहे हैं अब वो मुफाहमत की पॉलिसी जिससे पीपल्स पार्टी अग्री भी करती है कि कहीं न कहीं उन्हें नुकसान हुआ खासकर पंजाब में लगता ऐसा है कि शायद बिलावल भुटों के जो बयानात आए है जो जारहाना पॉलिसी वो साधिया आपने बहुत अच्छी सवाल किया है मुझसे मैं आपके तवस्तों से पूछना चाता है गय क्यों थे आना जाना तो लगा रहता है और अगर आ रहे हैं तो क्या वो साट मिलियन डॉलर लेकर आ रहे हैं सुछ से क्या पैसा खतम हो गया उनका कि अब दुबारा पै सब्सक्राइब हैं तो मेरे समझ में इने गय क्यों थे बिमार वो बता हो हे पाकिस्टान में भी इराकीा हुटाना जाना क्यों और अब आई इस थाखे यूर का वह एक इसे बाद कि रहे हैं वह मुझना को जो ऑप तक अब बा सब कर दो के तुम बेसे स्टॉक चैनल आंगे उस्त्करा कोए मिवकित स अपना नुव स्टिक सोगाए कि स्ट एवे is और पुछने येयु ऊ ifas करके चाले हैं मैं बेश में बान करने कुछा जाना है लेकिन बारी जाती है लेकिन यह लेकिन बारी दर्चाब के हमाले से देशतगरदी में भी हम आगे हैं का इजलास इजलास उसके देख लिया आप अगे लिजिस्लेश्टर दिए खिलाफ एक्षे लिए नाम में लिया और और क्यूंकि पयुक्तमना पेपर्स पर हमारे मतव्यका बिल इज है वर वे वो खौना करें वह लिए अप आप लगनी रहा और आप जो हैं वो पीपल स्पार्टी की तरफ जा रहे इन मामलाद पे चाहे वो पैनमा हो या फिर ये निशनल एक्शन प्लाइन का जिकर हो नहीं देखें हमारी पोडिशन ऐस पर इसका तालुक है पैनमा का तो जाहर है कि वो एक ऐसा पॉइंट है कि जो भी पार्टी उससे हम वन पॉइंट एजंडा पे और देखें ये जो जहां प हमें इनके साथ जोइंट वो से उससे कोई अद्राज नहीं है और बाकी रहा हमारी बाकी पीपल्स पार्टी की अपनी पोडिशन है हम उनसे कई चीजों पर नहीं अग्री करते हैं और ये एक पॉइंट है जिस पर हम उनसे अग्री करते हैं तो इसलिए ये कॉमन कॉज है इसलिए मैं समझता हूँ कि बिलाओल भुटों साथ पार्टी को बहुत बहत बहतर लेके चल रहे हैं खान साथ मिलेंगे असर जरदारी साथ से मुलाकात होगी नहीं मेरा नहीं ख्याल है कि कोई ऐसी मुलाकात का चांस है बच्चा पार्टी कह रहे थे खाल चौदर निसार के साथ में प्रोग्राम में किसी भी नहीं बेट होगी नहीं किये जा रहे है जब एक आदमी अंकल कह रहा है तो इसके माने वह उसे च्छोटे है तो बच्चा पार्टी को बलावल चैर्मेंट साथ ने हमारे ब्लावल भुटो जरदे साथ अब आपके खांदारी पार्टी को बिए बच्चा हूँ मैं बेनजी भुटो को बेरे खाल में उससे प्रूफ किया है और चार डिमार्स लेकर चल रहे हैं और साथे दुसरी बात यह कि यह जो टिकर चल रहे हैं कि जो चौदरी निसार के खिलाव परस्रील तो खिलाव जारी बात नहीं है लेकिन उनकी जो आप उसक्त कर देगी कि उनकी परफॉम्मंस के खिलाव है उनने डिलिवर नहीं किया अपनी बात की है अगर अब यह जारी और आपस में पैसे लेके आ रहे कि नहीं यह बतादिए बात कर लूँ यह पैसा खिलें यह परस्रा आप ऑप्रस्राव करें हर स्यासी जमाद जो गयादत जिसको मिलती है जो इक्तिदार में आती है करती तो है लेकिन वो आखिर में हमें मुम्किन नजर नहीं आता वो आपको नज़र है कि कुछ होगा प्राक्टिकली बेरीस्र साब आपको आवाज आ रही है जी आ रही है इस वारो आप शोर शराबा ये तो यही सवाल था कि महाजर राय इस बार आपको नजर आ रही है कि मुफाहमत नजर आ रही है और इन्हों ने जो का था कि जी वो पैस अजमुर्ख से बाहर गया वा है जो हर आने वाली जो गयादत है हर सियासी जमाद जो है वो बात तो जरूर करती है कि हम कावानीन पर अमल दरामत कराएंगे हम जो हैं वो इहतसाब करेंगे लेकिन होता हुआ आज तक हमें नजर नहीं आया देखें जी बिल्कुल सही है लेकिन इससे पहले कि मैं इसका जवाब दूँ एक चोटी सी चीज मैं कहना चाहरा था जो बड़ी डिबेट हो रही है आज केल टीवी पे वो कमिशन की रिपोर्ट के बाद जो प्रेस कॉन्फरेंस की थी निसार सहाब ने वो उस पे तल्कीद हो रही है कि वो शायद नहीं करनी चाहिए थी कोई और तरीका अपनाना चाहिए था लेकिन मेरा ख्याल है कि चूँके कमिशन ने खुद ही रिपोर्ट को कहा कि इसको शाया किया जाए और पबिश किया जाए तो चौदी निसार सहाब की प्रेस कॉन्फरेंस उसका सही जवाब था उनकी एक डिफेंस आई है सामने और अब वो डिफेंस को आगे किदर लेके जाते हैं उसको चैलेंज करते हैं वो उनका हक है इस कहने के बाद अब मैं जिसना देखता हूँ जी पुलिटिकल सिच्वेशन वो ये है कि आपकी इस वक्त आई थिंक दो या तीन पार्टी जो है उनको वो इसको फ्लैक सिप स्टोर बनाना चाहिए उनको इतना अच्छा करना चाहिए इतना मजबूत करना चाहिए कि देखें ये होती है गवर्नेंस और फिर वो नैशनल पॉलिटिक्स की तरफ कहें और हम से वोट मांगे के देखें ये हमने अपना जहां हमारी थी हमने बड़ा अच्छा काम किया है अब हम सही है ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग या तनकीद बरा है तनकीद के बजाए जहां जहां अवाम ने मेंडेट दिया है जहां जहां होकूमते हैं उस सूबे को मॉडल सूबा बनाने की कोशिश की जाए I have to wind up है बहुत शुक्रिय हुआ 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 है